नमस्कार दोस्तों Tech Indy में आपका फिर से स्वागत है और मैं हूँ अंकुर सत्वारा और आप सभी को एक सुहाना संडे मुबारक हो तो इस संडे को और सुहाना बनाने के लिए मैंने ते किया है कि हर एक संडे में हर एक हपते के सबसे most requested topic होगे उस पर एक वीडियो करूगा आपके लिए और guess what यहाँ पर मुझे already काफी request आये है कि इस topic पर वीडियो बनाए या फिर उस topic पर वीडियो बनाए तो हर एक संडे आपको एक exciting topic पर या फिर आपने request किया हुआ वीडियो मिलेगा तो इस चैनल को subscribe कर लिजे और अपनी request डाल दीजे और आज मैं आपको बत इसे बीना मेहनत करें 10 से 20 सेकंड में कैसे तयार कर सकते हैं तो बीना समय गवाए इस वीडियो को like कर दीजिये और चलिए देखते हैं कि आप यह सब कैसे कर सकते हैं तो सबसे पहले तो ब्राउजर ओपन कर लीजिए और यहां पे आप आप ने देखा कि मैंने अल्रेडी टेख हिंदी के लिए काफ सारे लोगो डिजाइन कर रखे इस वेबसाइट से तो मैं चाहता हूँ कि आपको वेबसाइट का पता चले तो आप डायरेक्ली उस को यूज करने की तरीके या फिर उस पर्टिकुलर आप मेरी तरह अच्छा सा लोगो डिजाइन कैसे कर सकते आसाने से वह पूरी डिटेल में बताने वाला हूँ तो यह वीडियो पूरा देखिए उसके बाद वो वेबसाइट पे जाएए तो वेबसाइट है canva.com तो उसे खोलते ही आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का बटन दिखाए देगा तो रजिस्टर कर दीजे सिंपली तो यहाँ पर मैं फेस्बुक से लॉग इन कर रहा हूँ तो यहाँ पर उस साइट का डैश्बॉर्ड ओपन हो चुका है आप यहाँ से यूज कस्टम डैमेंशन चूज कर लीजिए और यहाँ पर आपको साइज पूछ रहा है तो उसे पांसो पांसो दे दीजिए या फिर ज्यादा भी दे सकते हैं और आपके सामने लोडिंग होती हुआ स्क्रीन आएगी और आप यहाँ पर अपना लॉगोड डिजाइन कर सकते हैं फिर इस कस्टम अप्लोड करके भी उसे एडिट कर सकते हैं तो यहाँ पर बैग्राउंड में वाइट रखुगा और यहाँ पर आपको डायरेक्ली थोड़े ही समय में लोगो डिजाइन करना है तो मैं रिकमेंड करूगा कि आप टेक सेक्शन में चले जाएए और टेक सेक्शन में आप देख सकते हैं यहाँ पर काफी सारे ओल्रेडी टेंप्लेट्स अवेलेबल है तो उसे आप एडिट करके डायरेक्ली अपना लोगो डिजाइन कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं आपको एक एक्जामपल दिखा हुगा मैंने यहाँ पर यह चूज किया है इसे मैं डायरेक् ही ते हें हिंदी निउस कुछ भी एडिट कर सकते हैं और अपना लोगो डिजाइन हो जाए उसके बाद इससे अपसे कर सकते हैं या फिर फ्यूचर में शेव की हुई अपनी लोगो को इसी वेबसाइट से आप कर सकते हैं और यहाँ पे जो डाउनलोड का बटन दिखाई दे रहा है उससे आप अपना logo डाउनलोड भी कर सकते हैं आप देख सकते हैं यहां पर काफ सारे ओप्शन अवेलेबल है jpg, png, pdf, print भी कर सकते हैं यहां से आप logo को तो यहां पर मैं png में save करता हूँ और यहां पर प्रोसेस शुरू हो चुकी है logo create होने की और यहां पर आप देख सकते हैं कि logo डाउनलोड हो चुका है उसके बाद दूसरा यह तरीका है कि यहां पर आप element पर क्लिक कर दीजे तो यहां पर icon पर चले जाए अगर आपकी technical channel है तो अपना technical icon चूज़ कर सकते हैं अगर आप online किसी चीज़ के बारे में logo बना रह सकते हैं इसका color change कर सकते हैं इसे delete भी कर सकते हैं और आप दूसरा logo भी डाल सकते हैं आप मेरी tag channel है तो मैं यहां पर simply एक smartphone एड़ कर रहा हूँ उसके बाद आप यहां पर text section में जा सकते हैं और यहां पर अपने text insert कर सकते है और इस text के आप color change कर सकते हैं size change कर सकते हैं इसके font भी change कर सकते हैं तो यहां पर मुझे पूरा कस्टमाइजेशन वह भी free में देखने को मिल रहा है तो एक काफी अच्छी बात है उस तरह से आप अपना logo design कर सकते हैं और free में यूज़ कर सकते हैं यहां पर आप देख सकते कि बहुत कम समय में आप एक अच्छा सो logo design कर सकते हैं तो आसा रखता हूँ कि आपको यह वीड लोगो design किये हैं उसकी links है तो आप उससे चेक कर सकते हैं और website की भी link नीचे description में available है अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो like कीजिए अपने दोस्तों और relatives के साथ share कीजिए और बने रहे है टेकंदी के साथ request करते रहे हैं अगले संडे मिलते हैं एक और नए requested वीडिय में अपका दिन सुब्रे